आपका जैसे कि एग्जाम है राष्ट्रीय मिलिट्री स्कूल का 17 दिसंबर को, उसी के लिए ये सारी प्रैक्टिस चल रही है। अभी आज की डेट में हम आपको सिखाएंगे कि जो आ, आपके स्पीड डिस्टेंस एंड टाइम के जो क्वेश्चंस आते हैं उनको बहुत अच्छी तरीके से कम से कम समय में किस तरीके से अटेंड किया जा सकता है। सारे के सारे क्वेश्चंस क्लास नाइन्थ के बीच में कुछ कवर है और बेसिकली ये क्लास सिक्स के बेस्ड पर है, तो एक से दो क्वेश्चन इसके अंदर से आपको राष्ट्रीय मिलिट्री स्कूल में मिल जाने चाहिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं राष्ट्रीय मिलिट्री स्कूल के जो प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चंस हैं उनको, जो कि स्पीड डिस्टेंस एंड टाइम पर ही केवल बेस्ड है। ओके, तो let's start with the first question. और क्वेश्चन स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक इंट्रोडक्शन दे दूं कि हाँ, जो स्पीड डिस्टेंस का चैप्टर है उसके अंदर आपको हेडेक लेने की जरूरत नहीं होती है। ओनली एंड ओनली आपको याद करना होता है दैट इज दिस फॉर्मूला. अब आपका वो ट्रेन से ही क्वेश्चन हो या तो ट्रेन से होगा या तो आपका नॉर्मल क्वेश्चन होगा। सिक्स लेवल में बात की जाए तो नॉर्मल लेवल में क्या होता है, कन्वर्जन आ जाता है, कई बार आपका ट्रेन का क्वेश्चन आ जाता है। ठीक है, तो उन सभी क्वेश्चंस को यहाँ करेंगे, बट उससे पहले एक फॉर्मूला होता है that is speed equal to distance upon time. ये आपको पता होना चाहिए। अगर आपको ये पता है तो फिर आपको सारी चीजें पता है। नेक्स्ट जो है ट्रिक, और ट्रिक के लिए हर एक क्वेश्चन की अलग अलग ट्रिक होती है। वैसे तो हम लोग सभी बच्चों को एक ही चीज सिखाते हैं कि with the help of single formula, एक फॉर्मूले की हेल्प से आप सारे के सारे क्वेश्चंस कर डालें। ठीक है, तो उस चीज को भी हम लोग यहाँ डिस्कस करेंगे। तो चलिए देखते हैं। पहले तो आपने देख लिया speed equal to distance upon time. एक आपको एग्जाम के अंदर आता है कन्वर्जन क्लास सिक्स स्टैंडर्ड में, क्लास नाइन्थ में जो है अलग आता है थोड़ा सा। यहाँ देखिएगा कन्वर्जन के अंदर अगर हम लोग जाएं तो सबसे पहले एक कन्वर्जन देखना होता है, दैट इज किलोमीटर से मीटर पर सेकंड में। किलोमीटर पर आवर से मीटर पर सेकंड के लिए आपको सीधा मल्टीप्लाई करना होता है फाइव बाई एटीन से, और आंसर आपका निकल के आ जाता है मीटर पर सेकंड। ये चीज आपकी काम करेगी जब भी ट्रेन का क्वेश्चन, एक सिंपल सी ट्रिक है, अगर क्वेश्चन के अंदर ट्रेन आ गया तो सबसे पहले आपको स्पीड को कन्वर्ट करना होता है। स्पीड स्पीड हमेशा मीटर पर सेकंड में होनी चाहिए। क्यों? क्योंकि आपकी ट्रेन की जो लेंथ है वो हमेशा मीटर में होगी, ना कि किलोमीटर में होगी। इसलिए आपको ये चीज याद रखनी है। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चंस को। लिखा है और ट्रेन, अब यहाँ पे वर्ड क्या गया ट्रेन, तो ट्रेन वर्ड आती है, आपका माइंडसेट एक बन जाना चाहिए कि आपकी स्पीड जो किसमें होनी चाहिए, मीटर पर सेकंड में। आगे देखते हैं क्वेश्चन के अंदर लिखा है, क्वेश्चन पढ़ते हैं और उसे सॉल्व करने की कोशिश करेंगे और इसकी जो भी ट्रिक होगी उसको साथ साथ डिस्कस भी करते जाएंगे, पहले नॉर्मल फिर उसके बाद में ट्रिक, है ना। लिखा है train with speed of 36 kilometre per hour. अगर एक ट्रेन है, suppose this is your train, है ना, ये ट्रेन है और इसकी स्पीड कितनी है, स्पीड इज इक्वल टू 36 kilometre per hour. तो सबसे पहले अपने काम करना है, that is speed को कन्वर्ट कर लेना है किसमें, मीटर पर सेकंड में। तो क्या आ जाएगा 36 इंटू फाइव पॉइंट एटीन, जैसा मैंने लास्ट में बताया था, 18 टू 36, 5 टू 10 मीटर पर सेकेंड, 10 मीटर पर सेकेंड ये आपकी हो गई क्या स्पीड। आगे देखते हैं, takes 24 seconds to cross a man. आप ध्यान दीजिएगा, कुछ चीजें होती हैं बस वही बेसिक्स हैं। जैसे एक मैन को क्रॉस करेगी तो उसका जो ट्रेन का डिस्टेंस है वो सेम रहेगा, बट एक ब्रिज को अगर क्रॉस कर रही है या प्लेटफॉर्म को क्रॉस कर रही है या दूसरी ट्रेन को क्रॉस कर रही है तो वो सारी डिस्टेंस आपकी ऐड हो जाएंगी। ध्यान दीजिए, आपका स्पीड तो आपको यहां मिल गया, but how you will get distance. Distance आपको मिलेगा स्पीड ट्रेन की जो लेंथ होगी वो प्लस, अब प्लस में क्या क्या आएगा, मैन कभी भी ऐड नहीं होता है, काऊ अगर आ जाए तो काऊ भी कभी भी ऐड नहीं होता है। तो ऐड क्या क्या होता है, आपकी प्लेटफॉर्म की लेंथ ऐड होगी, आपकी ट्रेन की लेंथ होगी, आपके ब्रिज की लेंथ ऐड होगी, आपके टनल की लेंथ ऐड होगी। ये चार चीजें आती हैं एग्जाम में केवल। तो आपका डिस्टेंस कैसे मिलेगा, with the help of these two points. तो इसमें आदमी को क्रॉस कर रहा है तो जो ट्रेन की लेंथ होगी, जो भी ट्रेन की लेंथ होगी वही लेंथ होगी आपके ट्रेन की जो लेंथ है वही आपका बन जाएगा डिस्टेंस। ध्यान रखिए, जो ट्रेन की लेंथ होगी वही आपका डिस्टेंस बन जाएगा। फिर लिखा है find the double the length of the train. अगर लेंथ ट्रेन ट्रेन की लेंथ का डबल बताइए आप, तो क्वेश्चन है 24 सेकेंड्स में क्रॉस करती है, तो जैसा मैंने आपको फॉर्मूला बताया था कि भैया आप सभी को पता होना चाहिए, speed equal to distance upon time. यहाँ पे स्पीड आपकी आई थी 10 metre per second and distance आपका जो है ट्रेन का सेम ही होगा। क्यों? क्योंकि आदमी को क्रॉस कर रही है, जब आदमी को क्रॉस करती है तो ट्रेन की जो लेंथ होती है वही डिस्टेंस होती है। आगे length of the train and double बताना है आपको, 24 सेकंड्स का टाइम लग रहा था। अब देखिए मीटर पर सेकंड में सेकंड से सेकंड ध्यान रखिए, इसीलिए मैंने बोला है किलोमीटर पर सेकंड अगर ट्रेन में रहे, किलोमीटर पर आवर रहे तो मीटर पर सेकंड में आपको कन्वर्ट कर लेना। तो ये कितना आ जाएगा 240 distance of length of train. तो 240 है, बट इन्होंने डबल पूछा है तो 240 का कितना हो जाएगा, टू टू जा फोर एट्टी, फोर हंड्रेड एट्टी मीटर, 480 जो है मीटर हो जाएगी। कंफर्म। तो पहला क्वेश्चन यहाँ पे समाप्त होता है। इसके अंदर ये क्वेश्चन जो है आपके क्लास सिक्स स्टैंडर्ड का है, ठीक है, ध्यान रखिए ये जितने भी क्वेश्चन तैयार किए गए हैं पॉइंट ये रखा गया है दिमाग में क्लास सिक्स स्टैंडर्ड के होने चाहिए, बट नाइन्थ के भी लास्ट में कुछ क्वेश्चंस ऐड हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं क्या है।
ये एक टेस्ट सीरीज चल रही है जिसमें एसआई Sainik इंस्टीट्यूट हमेशा एक कॉमन एंट्रेंस टेस्ट करवाता है, जिसके लिए रजिस्ट्रेशन ऑन हो गया है। आप बाकी चीजें इसको पढ़ सकते हैं। फर्दर अगर क्वेरी है तो आप कॉल करके कंफर्म कर सकते हैं। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है कि लेंथ ऑफ अ ट्रेन, ध्यान से पढ़ते हैं क्वेश्चन को, क्वेश्चन को ध्यान से पहले पढ़ना है। क्या दिया है? Length of a train is 240 metre. अब ट्रेन की लेंथ दी है तो ट्रेन की लेंथ किसमें काउंट हो जाएगी? डिस्टेंस फाइंड करने में काउंट हो जाएगी। तो ट्रेन की लेंथ कितनी है? 240, ऐसे लिख लिए, ट्रेन की लेंथ कितनी है? 240 metre. Find the time taken by it to cross a platform. अब देखिए प्लेटफॉर्म को क्रॉस कर रहा है तो फाइनल डिस्टेंस आपकी क्या बनेगी? ट्रेन की लेंथ प्लस प्लेटफॉर्म की लेंथ। बात समझ में आई? डिस्टेंस निकालने के लिए जो चीजें मैंने लास्ट क्वेश्चन में आपको ऐड करने को कही थी उन पे बहुत ध्यान रखना है। तो 240 प्लस प्लेटफॉर्म की लेंथ, क्या प्लेटफॉर्म की लेंथ यहाँ दिया है? प्लेटफॉर्म की लेंथ है 180, तो 240 प्लस 180 ये फाइनल आ जाएगा 0 8 4 12 2 3 420 मीटर। ये हो गई आपको फाइनल डिस्टेंस जो आपको क्रॉस करनी है, ठीक है। Now the speed of the train, अब देखिए मैंने पहले ही क्वेश्चन में बता दिया है, इंट्रोडक्शन में बताया था, यदि ट्रेन आपको दिख जाए तो स्पीड को किसमें कन्वर्ट कर लेना है? मीटर पर सेकंड में। तो स्पीड कितनी है अपने पास? Speed equal to 108 kilometre per hour. Okay, तो किलोमीटर पर आवर का कन्वर्जन मैंने आपको बताया हुआ है, क्या करना है, फाइव अपॉन एटीन से मल्टीप्लाई करना है, एटीन सिक्स सिक्स फाइव थर्टी मीटर पर सेकेंड। ओके, ये बहुत ही इजी तरीका है। सबसे पहले आपको एक फॉर्मूला पता होना चाहिए, that was कि speed equal to distance upon time होता है। और डिस्टेंस हमारा कैसे आता है? With the help of train की स्पीड, ट्रेन दी हुई हो, प्लेटफॉर्म दिया हो, टनल दिया हो, ब्रिज दिया हो, आदमी कभी भी डिस्टेंस में काउंट नहीं होगा, काउ कभी भी डिस्टेंस में काउंट नहीं होगा, हाउस कभी भी डिस्टेंस में काउंट नहीं होगा। ना नेक्स्ट, स्पीड आपको मिल गई और पूछा गया फाइंड द टाइम टेकन, तो स्पीड का फॉर्मूला हमें पता है, speed equal to distance upon time. इसी फॉर्मूले को हम कन्वर्ट कर सकते हैं time equal to time equal to distance upon speed. हमारे पास एग्जैक्ट डिस्टेंस जो है 420 मीटर है and what is our speed, तो 30 है, इसको हमने कैंसिल किया, 3 1 4, तो 14 मीटर। जो 14 मीटर टाइम है तो 14 मीटर कैसे हो सकता है? It should be second. क्यों? ये हमारा स्पीड जो है मीटर पर सेकेंड में है, मीटर से मीटर कैंसिल, तो सेकेंड ऊपर आ जाएगा, तो कितना आ जाएगा? 14 सेकेंड में वो ट्रेन जो जा रही है वो 180 मीटर ब्रिज को या प्लेटफॉर्म को क्रॉस कर लेगी। ये क्वेश्चन आपका एसएस Sainik School में भी आया हुआ है, ध्यान से करते रहिए। अगर आपको क्वेश्चन का सोल्यूशन आता है तो नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करके बताएं। We are always watching your comment and welcome all your comments. Okay, next question है, ये आपका टेस्ट सीरीज का जो है मैटर वो दिया है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन आप रीड करिए एक बार और समझने की कोशिश करिए। नेक्स्ट क्वेश्चन प्लीज जरा पढ़िए और समझने की कोशिश करें। क्या ट्रेन वर्ड आया है इस क्वेश्चन में? सबसे पहले ध्यान दीजिए, क्या ट्रेन वर्ड इस क्वेश्चन में आया है? यस, ट्रेन वर्ड इस क्वेश्चन में आया है। ट्रेन अगर वर्ड आया है तो हमें सबसे पहले स्पीड पे ध्यान देना है, मीटर पर सेकंड में होना चाहिए। डिस्टेंस जो है वह निकलेगी, जो भी दो चीजों को मिला के निकलेगी, बट दो चीजों में मैन कभी भी शामिल नहीं होता है। आगे बढ़ते हैं, टाइम का फॉर्मूला हमें पता होना चाहिए, टाइम गिवन है तो उन चीजों को हम नोट कर लेंगे। लिखा है a train crosses a platform of 250 metre in just 18 seconds. इसकी एक ट्रिक भी है जिसको हम आगे डिस्कस करेंगे, ठीक है। देखते हैं, पहले लिखा है a train crosses a platform of 250 metre in just 18 second. तो एक ट्रेन है जो कि प्लेटफॉर्म को क्रॉस कर रही है, है ना। अब ट्रेन की लेंथ हमें देखना है, है या नहीं है, जो क्वेश्चन पढ़ने से पता चलेगा। इन जस्ट 18 सेकेंड टाइम हमें दिया है, 18 सेकेंड्स में ये दोनों को क्रॉस कर देगी। आगे देखते हैं, length of the train is 150, बिल्कुल लेंथ ऑफ ट्रेन दिया है, that means हम यहाँ पे 150 लगा देंगे। This is the train length और this is the क्या, किसको क्रॉस कर रहे हैं, प्लेटफॉर्म की लेंथ है। ओके, बोला है find the speed of the train in kilometre per hour. Okay, kilometre में पर आवर में कन्वर्ट करना है तो हम कन्वर्ट कर देंगे फाइनल। यहाँ देखते हैं स्पीड क्या है, speed equal to distance upon time, ये हमारा फॉर्मूला होता है। स्पीड हमें निकालनी है, डिस्टेंस हमें दिया है 250 एंड 200, 300, 300, 400, 400 मीटर ये डिस्टेंस दिया है हमें, एंड टाइम दिया गया है 18 सेकेंड्स का। तो यहाँ पे देखिए छह तो कैसे कैंसिल होगा, नहीं कैंसिल होगा तो कोई बात नहीं। 400 अपॉन 18, 8 18 अपॉन 5 कर दीजिए। अभी आप किलोमीटर पर आवर से मीटर पर सेकेंड में जाने के लिए 5 अपॉन 18 का यूज करते थे, बट मीटर पर सेकेंड से किलोमीटर पर आवर में आने के लिए 18 अपॉन 5 का इस्तेमाल करना है, जो कि मैंने यहाँ किया है। 5 8 जा 40, तो आंसर आ जाएगा 80 kilometre per hour. 80 kilometre per hour will be the correct answer. If you know the correct answer then kindly type your answer. Next question की तरफ मूव करते हैं। एज ये जल्दी इसलिए है क्योंकि आपका राष्ट्रीय मिलिट्री स्कूल का एग्जाम नजदीक है, आपको थोड़ा सा फटाफट सॉल्व करना भी आना चाहिए ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है 250 मीटर, ये तो हो चुका। क्वेश्चन नंबर 4, क्वेश्चन नंबर 4 पढ़ते हैं और देखते हैं क्या इसके अंदर भी स्पीड आया है। चेक करिए एक बार सभी बच्चे, ध्यान से करिए और जल्दी से अपना आंसर भी टाइप कर सकते हैं अगर आपको आता है। Most welcome your comments and answer. If you like the session then channel को सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो को पूरा जरूर देखें।
I think you will learn many things from this lecture. Okay, बहुत ही अच्छा टॉपिक है और आपको स्कोर करवा सकता है एक से दो क्वेश्चन। दो क्वेश्चन का मतलब है छह नंबर आपको स्कोर कर सकता है या करवा सकता है। आ ट्रेन क्रॉसेस, अब वर्ड क्या लिखा है, ट्रेन ही है ना, तो ट्रेन है तो हमें सबसे पहले स्पीड पे ध्यान देना है, फिर हमें ध्यान देना है डिस्टेंस पे ध्यान देना है, फिर हमें ट्रेन की टाइम पे ध्यान देना है। तीनों चीजें। स्पीड पे क्या ध्यान देना है, किलोमीटर से मीटर पर सेकंड में होना चाहिए। ओके, डिस्टेंस पे हमें ध्यान देना है, क्या ट्रेन की लेंथ किसी ट्रेन किसी किस चीज को क्रॉस कर रही है, और टाइम अगर गिवन है तो ओके, नहीं गिवन है तो वेल एंड गुड, हम यहाँ से देख लेंगे। देखा train crosses a platform in just 15 second, that means ये प्लेटफॉर्म को क्रॉस कर रही है। ओके, that means हमारे पास में एक तो प्लेटफॉर्म की लेंथ होनी चाहिए एंड सेकंड होना चाहिए ट्रेन की लेंथ। ओके, एक तो प्लेटफॉर्म की लेंथ होनी चाहिए, सेकंड क्या होना चाहिए, ट्रेन की लेंथ। और यहाँ पे स्पीड क्या गिवन है, स्पीड देख लेते हैं। Speed of train is 108, 108 kilometre per hour. But मैंने आपको एक ट्रिक बताई है कि इसको हमें कन्वर्ट करना है five upon eighteen six thirty metre per second, this is the actual speed. अब देखते हैं ट्रेन की लेंथ और प्लेटफॉर्म की लेंथ में क्या हमें गिवन है। तो लेंथ ऑफ द ट्रेन लिखा है, find the length of the train. आपको वेरी गुड क्वेश्चन, इस क्वेश्चन का आंसर आप लोग जरूर दें और सीखें। देखिए, जब भी क्वेश्चन के अंदर speed equal to distance upon time है, इसका मतलब है दो चीजें हमें नोन होनी चाहिए, तभी हम तीसरी चीज निकाल पाएंगे ना। यहाँ पे दो चीजें अननोन है, इसलिए इसका आंसर कभी भी हम नहीं निकाल पाएंगे। रीजन है, इसलिए इसको हम देंगे कांट बी डिटरमिन, हम पता ही नहीं लगा सकते हैं। क्यों? क्योंकि लेंथ ऑफ ट्रेन कितनी है और प्लेटफॉर्म की लेंथ कितनी है, तो हम इसका आंसर नहीं दे सकते, इसलिए आंसर होगा कांट बी डिटरमिन। क्यों होगा? क्योंकि या तो ट्रेन की लेंथ या तो प्लेटफॉर्म की लेंथ, दो में से एक देना चाहिए। या ऐसे दे देता ट्रेन की लेंथ जो है प्लेटफॉर्म की लेंथ की डबल है, या ऐसे दे देता प्लेटफॉर्म की लेंथ जो है ट्रेन की लेंथ की हाफ है, तब भी हम निकाल लेते, बट एज सच कंडीशन हम नहीं निकाल सकते हैं, इसीलिए आंसर क्या आएगा, कांट बी डिटरमिन्ड। ना नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। I hope आप समझ गए होंगे, तो बताने की ज्यादा जरूरत नहीं है बिकॉज आपके पास जो है समय की कमी है। फटाफट इस नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, क्या क्वेश्चन है, पढ़िए आप लोग, तब तक हम इसे मैनेज कर लें। जल्दी करें, जल्दी से जल्दी सॉल्व करके अपना आंसर भी आप बता सकते हैं। और train crosses a platform, okay train है प्लेटफॉर्म है, तो कंफर्म सी बात है जो लास्ट प्रीवियस क्वेश्चंस में हम करते आ रहे हैं वही है। सबसे पहले आपको स्पीड पे ध्यान देना है, डिस्टेंस पे ध्यान देना है, देन टाइम पे ध्यान देना है।
और ये किसको क्रॉस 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 कर रही है? प्लेटफॉर्म को। तो प्लेटफॉर्म को क्रॉस कर रही है, that means platform की लेंथ या ट्रेन की लेंथ हमें पता होना चाहिए ना। Next platform, if the speed of the train, okay 72 kilometre per hour है, ये 72 किलोमीटर पर आवर का मतलब 5/18, अठारह छक्के बहत्तर, छह पंजे अट्ठारह, छह आठ छक्के अड़तालीस, ये तो गलत है भाई, छह त्रिक अट्ठारह, छह कम छह, छह दूनी बारह, तीन चौके बारह, चार पंजे बीस, कितना आएगा 20 मीटर पर सेकेंड, है ना। तो ये कन्वर्जन है। जब भी ट्रेन आपको क्वेश्चन में दिखे जरूर अपने स्पीड को मीटर पर सेकेंड में कन्वर्ट कर लें। ओके ना, next 30, find the length of the train if the platform is thrice. देखिए प्रीवियस क्वेश्चन में ऐसा कोई रिलेशन नहीं दिया था, बट इस क्वेश्चन में रिलेशन दिया है। अब जब रिलेशन दिया है तो हम निकाल सकते हैं। Find the length of the train if the platform is 3 times, मतलब प्लेटफॉर्म ये x है तो ये कितना हो जाएगा 3x। ध्यान से पढ़िए, लिखा है लेंथ ऑफ the train हमें निकालने है, the platform is 3 times the length of the train, train का 3 गुना है, तो हमारी डिस्टेंस पता चल गई। एंड टाइम क्या गिवन है? ओके टाइम गिवन है 30 सेकेंड्स, तो हम इसको मेंशन कर देते हैं 30 सेकेंड्स। ओके, तो हमें एक फॉर्मूला पता है, speed equal to distance upon time. Okay, क्या फॉर्मूला पता है? Speed equal to distance upon time. तो स्पीड कितनी है हमारे पास में? It is 20 metre per second, distance है 3 और एक 4x अपॉन 30, तो कितना आ जाएगा तीन दूना छह, छह सौ बाई चार एक्स, तो चार एक चार पंजे बीस, एक्स इक्वल टू कितना हो जाएगा 150। मतलब हमारे ट्रेन की जो लंबाई है दैट इज 150 मीटर, और जो हमारा प्लेटफॉर्म है पंद्रह तीन पैंतालीस, चार सौ पचास मीटर। देखिए एक्स को हमने क्या माना है डिस्टेंस, और टोटल डिस्टेंस जो हो जाएगी वो 600 मीटर हो जाएगा टोटल। अगर ट्रेन की लेंथ और प्लेटफॉर्म की लेंथ दोनों को मिला दिया जाए तो कितना हो जाएगा 600 मीटर। ओके, चलिए मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। और नेक्स्ट क्वेश्चन में लिखा है और train crosses an electricity pole. अब now next next के अंदर ये है कि अब हमारी ट्रेन जो है एक पोल को क्रॉस कर रही है। अब पोल और ह्यूमन दोनों की लेंथ बहुत कम होती है, इसलिए नेग्लिजिबल होते हैं, इसलिए इसे हम ऐड नहीं करेंगे। तो तीन चीजें आ गई अब आपकी जो ऐड नहीं करनी है, एक मैन, एक काउ, एक पोल। ये तीन चीजों पे आप हमेशा ध्यान रखिए। तो इससे क्या होता है कि आपकी जो डिस्टेंस है वो पता चल जाएगी। तो सबसे पहले ट्रेन वर्ड आया है तो हम स्पीड पे ध्यान देंगे, फिर डिस्टेंस पे ध्यान देंगे, फिर टाइम पे ध्यान देंगे। ओके, लेट्स चेक कि क्या कंडीशंस है हमारे पास में।
A train crosses an electricity pole in 12 second, तो टाइम तो हमें कंफर्म हो गया, it is 12 second. Okay, आगे चलते हैं। And 225 metre platform, platform जो है तो यहाँ पे हमें ट्रेन क्रॉसेस अ पोल, पहले पोल को क्रॉस कर रही है फिर प्लेटफॉर्म को क्रॉस कर रही है। ध्यान से पढ़ते हैं एक बार फिर। A train crosses an electricity pole, तो पहले तो वो पोल को क्रॉस कर रही है, ठीक है, और आगे वही ट्रेन जाती है तो एक प्लेटफॉर्म को क्रॉस करती है। ये ट्रेन है हमारी और ये हमारा प्लेटफॉर्म है। इस प्लेटफॉर्म को इसको क्रॉस करने में 27 सेकंड लगते हैं, बट इसको क्रॉस करने में 12 सेकंड लगते हैं। इसकी बहुत अच्छी ट्रिक भी है जिसको मैं आपको डिस्कस करूंगा। ट्रेन पहले तो किसको क्रॉस कर रही है, ये पोल की कंडीशन हो गई और ये प्लेटफॉर्म की कंडीशन हो गई, प्लेटफॉर्म को क्रॉस कर रही है। Now 225 meter long platform in just 24 sec 27 second. Find the speed of the train and length of the train. तो क्वेश्चन तो लेंदी है बट इजी तरीका है, एक सेकंड में आप आंसर निकाल सकते हैं। पर पहले बेसिक देखते हैं। तो पहले बेसिक के अंदर जो है आपके ट्रेन की लेंथ हमने x मान ली और इस पोल को क्रॉस कर रहा है तो यहाँ से हमें डिस्टेंस पता चल जाता है वो x है। टाइम कितना लगता है 12 सेकेंड। तो स्पीड इक्वल टू हमें पता है डिस्टेंस अपॉन टाइम होता है, डिस्टेंस हो जाएगा x upon twelve. तो इससे क्या पता चल गया हमें कि हमारी जो ट्रेन है वो x by twelve metre per second पे चल रही है। क्यों? हमने सारी चीजों का कैलकुलेशन हम लोग ट्रेन आने पे क्या करते हैं, मीटर पर सेकेंड। इस तरफ देखते हैं एक प्लेटफॉर्म को क्रॉस कर रही है और इस प्लेटफॉर्म की लेंथ आपको गिवन है two two five, two two five. तो इस कंडीशन में जो हमारी स्पीड बनेगी, speed equal to x upon twelve हो गया। क्यों? क्योंकि वही ट्रेन है ना, कहीं रुकी तो है नहीं, वही ट्रेन है जो आगे बढ़ती जा रही है। पहले पोल आया तो पोल को क्रॉस कर दिया, भाई प्लेटफॉर्म आएगा, प्लेट इसने बोला तो नहीं है ना कि कहीं स्पीड आपको कम करनी है, इसीलिए जो आगे चलेगा तो हमारी स्पीड तो हमें पता चल गई एक्स बाई बारह। और यहाँ पे डिस्टेंस, पहले ट्रेन अपने आप को क्रॉस करेगी फिर टू टू फाइव मीटर पोल को भी क्रॉस करेगी। सही है, ये चीज पे ध्यान दीजिएगा कि भैया पहले ट्रेन अपने आप को भी क्रॉस करेगी और फिर पोल प्लेटफॉर्म को क्रॉस करेगी, इसलिए डिस्टेंस होगा x plus two two five. तो यहाँ से देखते हैं हम नया फॉर्मूला हमारे पास में क्या है, speed equal to distance upon time. Speed हमें पता है x upon twelve और डिस्टेंस कितना है x plus two two five और नीचे कितना आ जाएगा ट्वेल्व सेकेंड। क्यों? टाइम कितना दिया है ट्वेल्व सेकेंड दिया है, इसलिए आप क्रॉस मल्टीप्लाई कर सकते हैं। तो ये आ जाएगा x upon twelve into twelve equal to x plus two two five. Okay, twelve से ट्वेल्व कैंसिल हो जाएगा तो x plus x, <coughs> एक मिनट रुकिएगा, X plus two two five, यहाँ कहीं थोड़ी सी मिस्टेक है, जरा चेक करते हैं। X plus two two five upon twelve, okay कितना ट्वेंटी सेवन है, ये ये मिस्टेक है, ट्वेंटी सेवन सेकेंड्स लग रहे हैं इसको, है ना, क्योंकि बाद में जब प्लेटफॉर्म को क्रॉस कर रही है तो ट्वेंटी सेवन सेकेंड्स लग रहे हैं, तो ट्वेंटी सेवन यहाँ पे लिखेंगे, ये मिस्टेक है। ट्वेल्व तो थ्री फोर जा ट्वेल्व, थ्री नाइन जा ट्वेंटी सेवन, ओके। तो फिर इसको थोड़ा सा इरेज करना पड़ेगा हमें। कहाँ से इरेज करें भाई, जरा चेक कर लेते हैं। इरेजर लिया, ओके, इरेज करने के लिए नो, ये इरेजर है, ओके, ये इरेज कर लेते हैं जरा सा, क्योंकि क्वेश्चन थोड़ा सा लेंदी है, बट ट्रिक के अकॉर्डिंग ये वन लाइन का क्वेश्चन है। जरा सा देखते हैं इसको। यहाँ पे आ जाएगा थ्री नाइन जा है ना, तो नाइन एक्स ये बन जाता आपका, ध्यान से nine x equal to four x plus two two five, okay. तो ये आ जाता nine x equal to four x और चार दूना आठ और सौ, नौ सौ आ जाएगा ये। देखिए कैसे फोर टू जा एट, एट हंड्रेड हुआ और पच्चीस का चार सौ हो गया, तो इसलिए मैंने डायरेक्ट नाइन लिख लिया, ठीक है। थोड़ा सा कैलकुलेशन को फास्ट रखिए अपने। ये आ जाएगा x equal to nine hundred upon नौ में से चार गया पाँच, एक पाँच एक आठ जीरो, तो x equal to one hundred eighty. और x हमारा क्या था पहले जो हमने यहाँ पे माना था, speed equal to distance upon time, तो डिस्टेंस हमारा जो था वो x था, क्यों? क्योंकि वो पोल को या मैन को क्रॉस कर रही थी। देखिए पोल को, तो पोल को जब क्रॉस करेगी तो वो अपने लेंथ को ही तो क्रॉस करेगी, इसीलिए जो ट्रेन की लेंथ है वो 180 है। तो हमारा यहाँ से एक क्वेश्चन हो गया, लेंथ ऑफ ट्रेन क्या है, तो लेंथ ऑफ ट्रेन कितनी है 180 metre. Now speed of train, तो स्पीड के लिए 180 अपॉन ट्वेल्व कर दीजिए, बारह एकम बारह पंजे साठ, 15 metre per second is the speed. अगर इसी को बोला होता है किलोमीटर में बताइए तो कोई बात नहीं, 15 इंटू फाइव अपॉन एटीन अपॉन फाइव कर देते हैं, पाँच तीन पंद्रह, अठारह छत्तीस, अठारह तीन चौवन, फिफ्टी फोर किलोमीटर पर आवर होगा। कंफर्म है यहाँ तक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ देखते हैं, आप प्रैक्टिस जरूर करें, ओके। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना, और train crosses a person in just same question है मुझे लग रहा है। एक आदमी को क्रॉस कर रही है वो, अगर आदमी को क्रॉस कर रही है तो ट्रेन अपने आप को ही क्रॉस करेगी। और उसके बाद में इन्होंने किसी को क्रॉस करवाया है क्या, पढ़ते हैं जरा सा, देखते हैं। प्लेटफॉर्म को फिर से इन्होंने क्रॉस कराया, तो इसके लिए भी दो कंडीशन बनेगी, एक तो मैन को क्रॉस किया है तब, और एक प्लेटफॉर्म को क्रॉस किया है तब। तो जैसे ही मैन को क्रॉस करेगी तो speed equal to distance upon time हो जाएगा, और यहाँ पे speed equal to distance upon time रहेगा। ये वाली जो स्पीड आएगी यहाँ पे आप प्लेस कर दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। तो मुझे नहीं लगता दोबारा बताने की जरूरत है, because time is precious for you, so go for the calculation and solve करके आंसर जरूर भेजें। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है, जरा सा पढ़ेंगे इसे क्योंकि काफी लंबा हमें दिख रहा है। और यहाँ से जो क्लासेस स्टार्ट होते हैं क्लास नाइन्थ के क्वेश्चन यहाँ से आप कैरी कर सकते हैं कि हाँ ये क्वेश्चन जो है class ninth point of view से वेरी इंपॉर्टेंट है। देखिए क्या लिखा है, a train whose length is 220 meter crosses a train with the length of 330 meter coming in the opposite direction. Opposite direction से आ रही है, जैसे देखिए एक ट्रेन ये है, एक ट्रेन ये है। देखिए अगर आप नाइन्थ के बच्चे हैं तो प्रीवियस वाला लेक्चर भी जरूर देखें, ठीक है, क्योंकि उसके अंदर बेसिक्स बताए गए। इसके अंदर क्रॉस एक दूसरे को करेंगी या पैरेलल चलेंगी, उस केस को हम डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पे एक ट्रेन ये है और दूसरी ट्रेन ये है। आप ये सोचिए आप बाइक पर चल रहे हैं, है ना, और आपका एक फ्रेंड है इधर से आ रहा है। अगर इस तरीके से आप लोग आ रहे हो और यहाँ पे अगर आप हाथ मिलाना चाहें तो इट इज नॉट पॉसिबल, आप हाथ नहीं मिला सकते हैं। यंगस्टर्स की तरह मैंने आंसर दिया आपको, हाथ नहीं मिला सकते। बट अगर आप भी ऐसे जा रहे हैं और आपका फ्रेंड भी ऐसे जा रहा है और स्पीड जो है दोनों की लगभग बराबर है, तो आप दोनों एक दूसरे को हैंडशेक करके आराम से गाड़ी चला सकते हैं। जैसे यहाँ पे 30 किलोमीटर पर आवर है, यहाँ पे 30 किलोमीटर पर आवर है, यहाँ पे भी 30 किलोमीटर पर आवर है, यहाँ पे भी 30 किलोमीटर। इस केस में ये पॉसिबल नहीं है, बट इस केस में पॉसिबल है। इससे क्या पता चलता है, जब हम पैरेलल चल रहे होते हैं तो स्पीड जो है वो कम हो जाती है, स्पीड क्या हो जाती है, कम हो जाती है। बट जब अपोजिट डायरेक्शन से चल रहे होते हैं तो स्पीड क्या हो जाती है, प्लस हो जाती है। बस इसी बात पे आपको ध्यान रखना है। जब भी अपोजिट में ट्रेन आए तो दोनों ट्रेनों की स्पीड दी होगी या लेंथ दी होगी, तो स्पीड हमेशा ध्यान रखना है ऐड होगी। कब? जब अपोजिट डायरेक्शन से आ रहे हैं तो स्पीड क्या होगी, ऐड, लेकिन डिफरेंट सेम डायरेक्शन में जा रहे हैं तो स्पीड क्या होगी, माइनस। इतना ध्यान रखना है। और एक चीज पे ध्यान नहीं देना है, वैसे मैं बता चुका हूं, ध्यान ये देना है कि डिस्टेंस जो है वो हमेशा जैसे हम पहले क्वेश्चन में निकालते आ रहे थे वही इसके अंदर भी सेम फॉर्मूला लगेगा कि अगर दो ट्रेन है, दो प्लेटफॉर्म है, दो लोग चल रहे हैं, तो डिस्टेंस हमेशा क्या होगी, ऐड ही होगी। पोल आया तो पोल ऐड नहीं होगा, ब्रिज आया तो ब्रिज ऐड होगा। ओके, वो सारी कंडीशन सेम रहेंगी। तो इसके लिए आप पीछे वाले लेक्चर्स भी देख सकते हैं। और train whose length is 220 metre, question solve करते हैं। Crosses a train with length of, मतलब दो ट्रेन है, एक तो है 220 मीटर की और दूसरी ट्रेन है 330 मीटर की। ठीक है, आगे पढ़ते हैं। Coming in the opposite direction, मतलब अपोजिट डायरेक्शन से आ रही थी, इस चीज को हमने पहले ही पढ़ लिया था।
Direction, in opposite direction, speed of faster train is 60, एक ट्रेन की हम ले देते हैं 60 किलोमीटर पर आवर, ठीक है। Speed of the second train is 30, इसकी ट्रेन है 30 किलोमीटर पर आवर। तो आपको फिर से डेटा पे ध्यान रखना है, क्या क्या चाहिए, स्पीड चाहिए हमें, डिस्टेंस चाहिए हमें, डिस्टेंस चाहिए हमें, टाइम चाहिए। तो डिस्टेंस सबसे पहले बात करते हैं, तो डिस्टेंस में तो 330 प्लस 220, I don't think कि आपको इस पे कोई डाउट होगा, तीन दो पाँच और तीन दो पाँच पचास, तो डिस्टेंस तो हमारा 550 आ गया। क्रॉसिंग का टाइम दिया है क्या, दोनों का आ, स्पीड दी हुई है, तो स्पीड अब अपोजिट डायरेक्शन में आ रही है, तो स्पीड क्या होगी, ऐड। तो ऐड किया तो 60 प्लस 30 क्या बन जाएगा, 90 किलोमीटर पर आवर। तो 90 को हमें चेंज करना है, फाइव अपॉन एटीन, अट्ठारह पच्चीस नब्बे, पाँच का 25 metre per second, this is the speed. Okay, तो स्पीड हमारी क्या होगी, 25 मीटर पर सेकेंड। हमें टाइम ही तो निकालना है, तो टाइम का फॉर्मूला तो हमें पता है, speed equal to distance upon time, that means time equal to distance upon speed. That means what is your distance, distance is 550 and what is your speed, speed is 25। So 25 1 25 2 25 2, 22 seconds लगेंगे एक दूसरे को पार करने में। कैसे, एक ट्रेन आई, चलती गई चलती गई चलती गई, क्या पार हो गई? नहीं नहीं, पार नहीं, पार नहीं भाई, ये मूव कर जाएगी, तब वो दोनों ट्रेन को पार माना जाएगा। इसलिए इस प्रोसेस में कितना समय लगेगा, 22 सेकेंड। इसलिए क्लास नाइन्थ के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है, ठीक है, क्योंकि टेक्निकल है, थोड़ा सा लैंग्वेज है, थोड़ा सा समझना है, थोड़ा सा दिमाग लगा के आंसर लेके आना है, ठीक है। इसी क्वेश्चन में अगर सेम जा रही होती तो एक ही चेंज करना था, दैट वाज 60 माइनस 30, तो क्या था 30 मीटर पर सेकेंड। ओके, क्यों? क्योंकि सेम डायरेक्शन में है तो आप अपने फ्रेंड से हाथ मिला सकते हैं ना, इसलिए जो स्पीड है वो क्या हो जाएगी, चेंज हो जाएगी, ठीक है। I hope आपके समझ में आया होगा। चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें, because this is Sainik Institute, 100% selections हर साल के। Okay, next question, a train question पहले पढ़ेंगे उसके बाद में हम सॉल्व करेंगे, ठीक है। आप लोग पढ़ना चालू कर दीजिए भाई जब तक ये सेटअप चलता है। Now this, okay, लिखा है अ ट्रेन Length 120 metre, crosses a train coming from from front, सामने से आ रही है। ओके, सामने से वाले तो क्वेश्चन डिस्कस कर लिया ना, तो why don't we waste our time. Time waste करना सही नहीं है, जस्ट वॉच ओनली जिस पे डाउट है, और बाकी को you can practice. So I don't think कि मुझे इस पे टाइम वेस्ट करना चाहिए। सो, मैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करूंगा, और एग्जाम में भी आपको सेम टेक्नोलॉजी लगानी है भैया। If you learn first line, आपको लगे कि you can solve, then only read the next line, because आपको मैंने पहले ही बताया हुआ है your time is running, so focus always on time. Okay, ना नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। क्वेश्चन is, एनरोल करना ना भूले भाई, यहाँ पे लिखा है एनरोल करना ना भूलें, डाउट है तो क्वेश्चन के लिए कॉल भी कर सकते हैं। A train with a length of 200 meter crosses a train with a length of 100 meter coming from front. Again, same question. So I don't think करने की जरूरत है. You go for the practice. Problem है कॉल कर लीजिए. Next question. Enroll करना अगेन ना भूलें. Next question is, question read कर लेते हैं पहले उससे जाने पर. A train running at a 350 takes 18 seconds to pass a platform. अच्छा प्लेटफॉर्म, ओके, इस क्वेश्चन को हम लोग सॉल्व करेंगे एंड आगे के क्वेश्चंस मैं आपको लिखा दूंगा सो that आप सॉल्व कर लीजिए। If you have problem then comment out करिए। और train running at the 35 kilometre takes 18 seconds to pass a platform, मतलब एक सिंपल सी ट्रेन थी दैट वाज रनिंग और एक प्लेटफॉर्म आया, उसको उसने पास किया। And it take 12 second to pass a man. आगे यही ट्रेन जाती है और एक ये क्लास सिक्स में भी आता है और क्लास नाइन्थ में भी आता है। So it's a very good question for you. Okay, पढ़ते हैं आगे। Next it take 12 second to pass a man. एक आदमी, ये ट्रेन सेम है और एक आदमी यहाँ खड़ा है, इस आदमी को पार करने में इट टेक्स 12 सेकेंड्स और इसको पार करने में 18 सेकेंड्स। देखिए ट्रिक क्या है, 6 सेकेंड का ही डिफरेंस है ना, मतलब 6 सेकेंड का डिफरेंस है। यहाँ ट्रिक है बहुत शानदार वाली। 12 second to pass a man working at the 5। Okay, एक आदमी था जो 5 किलोमीटर से ये चल भी रहा था, इसलिए इसको टाइम ज्यादा लग रहा है। 5 सेकेंड से 5 किलोमीटर पर आवर से आदमी चल रही in the same direction, same direction, same direction, same direction में क्या होगा, क्या होगा, स्पीड जो होगी माइनस होगी। तो स्पीड इक्वल टू, आप अभी देखते हैं आगे, same direction, find the length of the train and length of the platform, दोनों चीजें आपको निकालनी है। ट्रेन की लेंथ निकालनी है एक्स और प्लेटफॉर्म की वाई। ओके, कंसीडर कर लिया। देखते हैं दो केस लेकिन बनने चाहिए मेरे हिसाब से। और train running at 35 kilometre, okay पहले स्पीड निकालते हैं, 35 किलोमीटर पर आवर माइनस 5 किलोमीटर, कहाँ है 5 5 5 5 5 किलोमीटर, तो ये क्या आ जाएगा 30 किलोमीटर पर आवर। ओके, Thirty kilo thirty kilometre per hour and thirty into five upon eighteen करेंगे हम तो ये आ जाएगा six three eighteen, six five thirty, five five twenty five upon three. I hope I am correct. पाँच अठारह, छः त्रिके अठारह, छः पंजे तीस, पच्चीस बाई तीन metre per second. This is the speed. ये स्पीड कब लागू होगी? इस केस में जब वो आदमी को क्रॉस कर रहा है। क्यों? वो सेम डायरेक्शन में ट्रेवल कर रहा है इसलिए। यहाँ पे देखते हैं इस केस के अंदर क्या है, distance equal to x plus y, confirm, and time कितना है अपने पास में, 18 सेकेंड्स है। ओके, हमें क्या निकालना है, speed. Speed equal to distance upon time होता है, very clear to you. X plus y upon eighteen, this is the speed. Okay, आपको नहीं लगता है यहाँ पे हम स्पीड रख देंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा? स्पीड आपको पता चल गई ना, तो स्पीड जो है x plus y upon eighteen है, और ये वाली स्पीड का यूज करके क्या हम यहाँ से आंसर निकाल सकते हैं, 25 अपॉन थ्री। तो x plus y हमारे पास में है तीन छक्के अठारह, पच्चीस छक्का, पच्चीस चौके सौ, पच्चीस छक्का डेढ़ सौ। X plus y मतलब दोनों को मिला करके जो लेंथ आएगी वो 150 आएगी। ठीक है, करिए, नहीं आए then comment करिए। नेक्स्ट क्वेश्चन ना ट्राई जरूर करिए, question is important. Okay, same है इसलिए छोड़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में 250 metre long cross a platform at 350 50 second, find the time. Okay, bridge है, बहुत इजी क्वेश्चन है, मुझे बताने की जरूरत नहीं है। ब्रिज के केस में क्या होगा, ब्रिज ऐड हो जाएगा, आपका आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है two train start Patna in Gaya. Okay, very good question, अलग है थोड़ा सा सॉल्व करके इसको दिखाते हैं आपको। सॉल्व करेंगे इस क्वेश्चन को। Two train start at the same time from Patna and Gaya. Okay, दो डेस्टिनेशन पहले बना लेते हैं, one is Patna and second is Gaya, और दो ट्रेन है स्टार्ट होती है at the same time. Okay, सात बजे मान लिया, सात बजे स्टार्ट होती है, ठीक है। And process to cover the each other at sixty, एक साठ की स्पीड से चलती है और एक चलती है चालीस किलोमीटर पर आवर की स्पीड से। ओके, साठ एंड चालीस, और लिखा पर आवर। ये क्वेश्चन जो है काफी कंफर्म क्वेश्चन है, हंड्रेड परसेंट। पहले तो यही क्वेश्चन आते थे, अब थोड़ा सा पेपर फॉर्मेट में चेंज हुए तो थोड़ा different question, else two copy question आपके एग्जाम में पुट कर दिए। यहाँ देखिएगा, it is found that one train has travelled twenty. अब तो इजी क्वेश्चन है, इसको भाई एक घंटा चला दीजिए, इसको एक घंटा चला दीजिए, जब दोनों मिलेंगी <coughs> सॉरी तो 20 किलोमीटर का डिफरेंस आ जाएगा या नहीं आ जाएगा? कैसे? एक घंटे में ये साठ चलेगी एक घंटे में 40 चलेगी और दोनों मिल गई, सपोज मिल गई तो दोनों का डिफरेंस कितना आ रहा है 20, क्योंकि ये 40 चली, दोनों में डिफरेंस कितना है 20, और इन्होंने 20 ही तो बोला है। अगर इन्होंने 40 बोला होता तो दो घंटे इसको चलाते, दो घंटे इसको चलाते, मतलब 120 किलोमीटर ये हो जाता, 80 किलोमीटर ये हो जाता, तो दोनों का डिफरेंस कितना आता 40। सही है। नाउ क्या बोला है, find the distance between Patna and Gaya. इस केस में पटना एंड गया का डिस्टेंस जो होगा दैट इज 100 किलोमीटर। क्यों? दोनों एक घंटे के बाद ही मिल जाती है। बट इस केस में आपका आंसर होता है आठ दूना दस, दो सौ किलोमीटर। क्यों? क्योंकि दो घंटे के बाद मिलेंगी। ठीक है, टेक्निकल क्वेश्चन है, दिमाग लगाना है, डिफरेंट क्वेश्चन था इसलिए सॉल्व किया। Else don't waste your time. Next question, next question की तरफ हम मूव करते हैं और देखते हैं क्या लिखा है। Two stations A and B are 110 kilometer apart from the straight line. Okay, एक ही स्ट्रेट लाइन में है, ये भी डिफरेंट क्वेश्चन है, इसे करते हैं सॉल्व। अलग क्वेश्चन को जरूर सॉल्व करना चाहिए क्योंकि सेम क्वेश्चन में I think it is the wastage of time, so don't waste your time, just go for the practice because time आपके पास में कम है। टू ट्रेन्स, पहली चीज है two train station A and B 110 kilometre. Okay, मैंने बना लिया, एक तो ए है एक तो बी है और इनके बीच में गैपिंग है 110 kilometre. Okay kilometre, okay. On a straight line one train start, एक यहाँ से सात बजे स्टार्ट होती है, ट्रैवल बी की तरफ जाती है एंड बी से 20 किलोमीटर पे स्टार्ट होती है और इस तरफ जाती है। यहाँ वाली कितने पे स्टार्ट होती है भाई? सात बजे स्टार्ट होती है, 20 किलोमीटर। ओके, टाइम डिस्टेंस कहाँ है? स्पीड तो दिया ही नहीं है। Okay, no problem. B at 20 kilometre per hour, another train start from B at, अच्छा ये आठ बजे चलती है। ओके, ये आठ बजे चलती है और ये 20 किलोमीटर पर आवर से चलती है। ओके, थोड़ा सा लिखने में मिस्टेक है। ये 20 पर चलती है और कितने से चलती है? 25 किलोमीटर पर आवर पे। और कितने बजे स्टार्ट होती है? आठ बजे स्टार्ट होती है, इसका ध्यान रखना है। Travel towards A, okay, no problem, at speed, okay, at what time they will meet with each other. ओहो, कितनी देर के बाद वो एक दूसरे से मिलेंगी। तो एक तरीका तो यह हिट एंड ट्रायल है ना। पहला ऑप्शन मान लो एक घंटा है, दूसरा ऑप्शन दो घंटा है, तीसरा ऑप्शन तीन घंटा है, चौथा ऑप्शन चार घंटे हैं। ठीक है, पहले हम एक काम करते हैं, 110 है ना, 110 किलोमीटर। ओके, पहले मैं एक घंटा तो नहीं चलाऊंगा क्योंकि 20 20 40 45 मिनट ही हुआ है, तो मैं नहीं चलाऊंगा। मैं चलाता हूँ इसको दो घंटे, तो ये 40 किलोमीटर चलेगी और ये 50 किलोमीटर चलेगी। सही है, तो 90 का ही तो डिफरेंस आया, बट हमें कितना लाना है, 110। तो 90 20 का 20 का डिफरेंस है, तो 10 किलोमीटर इधर ऐड कर दो और 10 इधर ऐड कर दो। तो अगर ये 20 पे चल रही थी तो 10 किलोमीटर और जाने में आधे घंटे लगेंगे, सही है। इसका मतलब डेढ़ घंटे के बाद में वो ट्रेन एक दूसरे से मिल जाएंगी। देखिए दिमाग से केवल, ओनली यूज your brain. फिर से इस क्वेश्चन को सॉल्व करके आपको दिखाता हूं कैसे। देखिएगा, एक ट्रेन है ए, एक ट्रेन है बी, दोनों डेस्टिनेशन है, इनके बीच का डिस्टेंस है 110 किलोमीटर। ओके, एक ट्रेन यहाँ से स्टार्ट होती है सात बजे, एक ट्रेन स्टार्ट, अच्छा एक क्वेश्चन इसमें अलग भी आता है, अभी बताते हैं। सात बजे स्टार्ट होती है, सात बजे वाली चलती है बीस किलोमीटर पर आवर से, और ये वाली चलती है कितने बजे से, पच्चीस किलोमीटर पर आवर से, है ना। दोनों का डिस्टेंस। क्वेश्चन है at what time they will meet, कितने बजे वो मिलेंगे एग्जैक्ट, है ना। तो मान लो ये सात बजे स्टार्ट हुई, ये आठ बजे स्टार्ट हुई, स्टार्ट हो गई, कोई बात नहीं। कितना ट्रैवल करना है, मान लो इसको मैंने दो घंटे चलाया तो चालीस किलोमीटर, इसको मैंने दो घंटे चलाया पचास किलोमीटर, चलेगी। और जब मिलती है तब की बात हुई है, तो मिलाते हैं पहले इसको, तो कितना बाकी है इसको, डिस्टेंस अभी दोनों के बीच का गैप कितना बचा हुआ है, बीस किलोमीटर और आ जाए तो चालीस बीस साठ, एक सौ दस हो जाएगा, सही है। अब एक काम करते हैं, दस किलोमीटर इसको हम चलाते हैं, दस किलोमीटर हम इसको चलाते हैं, तो चालीस और दस पचास, और पचास और दस साठ, साठ और पचास एक सौ दस तो हो गया, एक सौ दस किलोमीटर तो डिस्टेंस कवर कर लिया, ठीक है। अब इसको देखते हैं बीस और दस, ठीक है, तो ये चालीस किलोमीटर चलने में से दो घंटे लगे थे, क्योंकि एक घंटे में बीस किलोमीटर तो दो घंटे में चालीस किलोमीटर, और मुझे अगर पचास चाहिए तो आधा घंटा यहां से ले लो, आधा घंटा ये, तो दो एक तीन, साढ़े तीन, दो एक तीन, साढ़े तीन, थ्री पॉइंट फाइव आवर या थ्री एंड हाफ आवर के बाद में मिल जाएंगी। तो थ्री एंड हाफ आवर का मतलब है सात तीन दस, दस बज के आधा घंटा, मतलब टेन पॉइंट फाइव आवर पे वो मिलेंगी। इस तरफ से, उस तरफ से देखते हैं कितने बजे मिलेंगी। आठ बज रहा था, ओके, दो घंटा आपने चलाया, ओके, ये दस किलोमीटर कवर करने के लिए आपको क्या स्पीड चाहिए, उधर से अलग आएगा, लेकिन साढ़े दस बजे दोनों ट्रेन एक दूसरे से मिलेंगी, ध्यान रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ देखते हैं। नहीं समझ में आया हो please comment out, okay, we are waiting for your comments. Next question, अच्छा ठीक है, आप बाकी क्वेश्चंस आप देखिए करिए, नहीं समझ आया कमेंट कर दीजिए। Easy question.
पहली लाइन पढ़ के ही आपको जजमेंट ले लेना है क्वेश्चन कैसा है। Next, two train 70 and 80 metre long respectively running at the rate of 60 and 40 hours on a parallel train. मतलब इस तरीके से चलना है आपको। पैरेलल का मतलब क्या होता है, एक ही डायरेक्शन में आपको चलना है, एक डायरेक्शन में आपको चलना है, इस तरीके से आप चलेंगे। एक ही डायरेक्शन में जाते हैं तो स्पीड क्या होती है, माइनस, इस बात पे ध्यान रख लीजिए। On a parallel train opposite, ओहो, on a parallel track but in opposite direction. Opposite है तो कोई बात नहीं, ऐसे बना लो, इसमें क्या दिक्कत है। अपोजिट चल रही है तो ऐसे बना लो, और अपोजिट में क्या हो जाएगा, स्पीड क्या हो जाएगी, प्लस। आगे on opposite direction how long they will pass to each other. तो इजी क्वेश्चन है, बताने की जरूरत नहीं है। दोनों को आप क्या करेंगे, ट्रेन डिस्टेंस आ गया आपका सात सात चौदह, एक सौ पचास मीटर का डिस्टेंस हो गया। स्पीड दी है क्या, देखते हैं, 68 and on at a rate of 68 and 48 kilometre an hour, मतलब दोनों का एक साथ में निकाला जाए तो स्पीड कितनी आएगी, छः चार दस सौ एक सौ आठ किलोमीटर पर आवर। बट मैंने हमेशा आपको बताया फाइव अपॉइंट एटीन, एटीन से अट्ठारह, छः पाँच तीस, थर्टी मीटर पर सेकेंड। तो टाइम का फॉर्मूला लगाइए, you will get your correct answer. Okay, तो so don't waste time. Next question, next question जो है 17, two trains travel in the same direction. I hope आपको बता दिया है, समझ आ गया है, do it. Next question, two train 70 80, same question है, बताने की जरूरत नहीं है। Two train in the same direction, okay, same direction का डिस्कस कर चुका हूं मैं। और train running at the 24 kilometre 30 seconds to pass a platform. Next, okay, बता चुका हूं ये भी question. So thanks for today, ये भी आप कर लीजिएगा, नहीं समझ आए then comment out. Thanks for today और एनरोलमेंट करना ना भूलें। Best of luck for your exam, that is for the RMS। Okay, कब एग्जाम है आपका? 17th। So keep watching the videos जो भी आ रही हैं, सो वॉच करिए और thanks to you, thank you.